कि हालो इस्टुडेंट बहुत-बहुत स्वागत है आप सब का PBR स्टेडी में तो बच्चों सामके साथ बच चुके हैं आज आज जल्दी से फटा-फटा और हम सुरू करते हैं कच्छनों की NCRT गडित कोई भी बच्चा कलाश शोड़ के नहीं जाएगा पूरा कलाफ एंड तक देखना और हम बहुत ही मज़ेदार तरीके से आज आपको पढ़ाने वाले नया चैप्टर होगा तिर्भूच क्या नाम है यह चैप्टर का तिर्भूच तिर्भूच पढ़ेंगे आज आप लोग ट्राइंगल जिसे बोलते हैं कच्छनों की NCRT गडित आपका छाठा चैप्टर खतम हो गया है आप सबका बहुत दिन से इंतजार था कि सत्वा चैप्टर पढ़ाया जाए तो आज से सत्वा चैप्टर सुरू होगा संत भक्ती जी कीरन और मुकेस अंकिता सिंग सुधान सू और कॉन जुड़ा है भई मोहित जी सभी का बहुत-बहुत पहचानते हो यह चैप्टर साथ हो रहा है इसे पहचानते यह यह क्या है जांते हो इसको लुफ mean जातने सिम्रनदानी सिम्हानी औडवी कुमार जब आप अवार्वन दीजिये क्या है यह तो आज कुछ ऐसे ही अम लोग प्रेक्टिकल करने वा न थीक है अ करेंगे आज हम लोग प्रैक्टिकल करेंगे बड़ा ही मज़ेदार प्रैक्टिकल करेंगे यह आपका साथ मैं थोड़ा सा मारकर मैं अच्छे से भर देता हूं इंक जिससे बेहतर चले भाई आयूस जी जुड़ गए है संजय कुमार भी जुड़ गए है सभी बच्चों का बहुत बहुत स्वागत है तो कोई जाएगा नहीं मैं मारकर में थोड़ा इंक डाल देता हूं फिर आगे हम लोग पढ़ेंगे ठीक है यह बताओ आप लोग क्या जानता है बताया साथ जल्दी पोलो है तिल भूज जानत necessary किसे कहते हैं है चलो बतां आप अनुराक कुमार याफ सिवानी आयूस शीमरन तिर बूज किसे कहते हैं बताओ चलो बोलो तो रामफूल आपी बतादो रोहित कुमार या भूम है मैं सब कमेंश आओं बिल्कुल मत लेना बिटा एकदम ध्यान से पढ़ना दिल लगा के पढ़ना सब समझ में आएगा ठीक है बांड़ेट भाई थ्री साइड एंड काल्ड ट्राइंगल जी बिल्कुल लगब काफी हत तक ठीक है किरन मौर्या का बिल्कुल राइट देखो तिरबूच किसे कहते हैं तीन बंद हो वो तिरबूच कहलाता है जैसे अभी मैं आपको बना के दिखा दूँगा काये को टेंसन लेते हो देखो यह बड़ा लफड़ा होता यार इसमें ज्यादा सही भर गया इसमें तीन भुजाओं से घिरी हुई अब बंद आकरती को तिरबूच कहते हैं ठीक है जिसक बहना को इसमें पलट देता हूं तब फिर आगे चलूँगा जाना मत कोई अ कि तीरबूच कितने परकार के होते हैं चलो बताओ स्कूआ देखो तिरबूच चैनलवकर करना के होते हैं आर तीन भुजा के देखर और तीन कोंड के देखर में चानल पढ़ा रहा हूं पिर मै है मैं काम की बात कर रहा हूं फालतू कवात नहीं कर रहा हूं है तो मुझे कोई बतायेगा की भुजा के आधार कौन कौन तिर्भू यह थे हैं भूजा के अधार पर जो ध्युल उसे नाम बताऊचे कोई कि एनिवंग्रों देखो बच्चा भूजा के आधार पे इसें में साइड बोलते हैं ठीक है कौ सीखिक्शन आफ द्रेंगल तो देरार सिक्स्ट पासु गल सब्सक्राइब सब्सक्राइब कि Big book अईजै कुमार बिल्कुल बेरी गुड बिल्कुल बिल्कुल मैं आपका कमेंट देख रहा हूं बच्चा चलो तो हम इस्टार्ट करते हैं बीना देर करें हुए कुछ नहीं सेर करेंगे किसी को जिनको पढ़ना हो जुड़ेंगे जिनको नहीं पढ़ना हो नहीं जुड़ेंगे ठीक है चलो अब देखो हाँ अब बात होती है चैप्टर साथ गलाफ नाइन्थ एनसी एर्टी महत सबसे पहले है तिरबुज का साइन है इंगलिस में लिखते हैं ट्राइंगल हिंदी में लिखते हैं तिरबुज तिरबुज किसे का चाहते हैं तीन भुजाओं से गिरी हुई और बंद आकरती तिर्भूज कहलाती है, हां, देखो बच्चा कैसे, आगर मैंने तीन भूजा ऐसे बना दिया ऐसे, तो क्या ये तिर्भूज है, बोलो यास या नो, ये तिर्भूज है, देखो किरन मौर्या ने सब कुछ बता दिया, किरन बहुत बहुत धन्यवाद आपको, देखो बच्चा, ये फिगर वन है, और एक मैने और भी खीचा, फिगर टू, ये बोलो ट्राइंगल है कि नहीं, ये या नो, अनुराग सर, नहीं, अच्छा, और कोई एनिवन, देखो बच्चा, ये ट्राइंगल नहीं है, क्योंकि ये बंद नहीं है, ये क्लोज सेफ नहीं है, सेफ जो है क्लोज होना चाहिए, मतलब वो चारो तरफ बंद होना चाहिए, खुला नहीं होना चाहिए, इसमें से कोई आके घुच जाए, नहीं, अगर ऐसा होगा, तो वो ट्राइंगल नहीं होगा, हम, चलो देखो, ये क्या है, चुकि यह चारों तरफ से बंद है तीनों तरफ से क्या है कुलोज है ठीक है मैं कमेंट देखने के लिए इसमें चला लेता हूं वीडियो को दूसरे फॉन में कि चलो जिससे की हम बहतर कर सकें ओके तो क्वाल्टी तो बहतर दिख रही है इंटरनेट सुलो है क्या इंटरनेट बहुत घटिया चल रहे ना आज चलो तो यह समझ गए आप तीन भुजाओं से गिरी हुई बंद-ाकृति तिर्भूच कहलाती है जैसे ये आप बना लो ये आप बना लो लिख लो परिभासा लिख लो आप लोग तीन भुजाओं से गिरी हुई बंद आकरती तिर्भुच कहलाती है क्या होता है तीन भुजाओं से गिरी बंद आकरती तिर्भुच कहलाती है आप लोग लिख लो बहुत ही मज़ेदार आज ये सेशन होने माला है रोहिला खातुन जी मैं देख पा रहा हूँ आपको संजय कुमार जी आपका भी कमेंट आ रहा है चलिए इसके बाद अब हम मुख्य बाते करते हैं जो मतलब की बाते हैं कुछ जादा इंपॉर्टेंट है उनको आपके सामने पेज करेंगे हां चलो ठीक है तो आज हम सबसे पहले क्या देखेंगे यह आप लोग समझ गए इसकी इंगलीज में डेफनेशन भी सुन लो इंगलीज में बोलते हैं ट्रैंगल क्लासिफाइड इन टू वेज एक बाई साइड एंड एक बाई क्या होता बही एंगल ओके च कि देखेंगे तिर्भूझ के परकार क्या देखेंगे कि तिर्भुझ के परकार लोता में है कि इसकी जालो ब्लिक हो जल्ड़ोत एक रंट कईसे ब्र और मराब राजिर चालो इब चल्यल्ड कुना यह लोग द् Green a तिर्भुज को दो परकार से वर्गी किरिद किया जा सकता है हिंदी वाले लिखेंगे तिर्भुज को दो परकार से वर्गी किरिद किया जा सकता है नमबरे डालोगे भुजा नमबर भी कोण ठीक है इंगलिस वाले लिखेंगे ट्रेंगल कैन भी क्लासिफाइड इन टू बे बाई टूबेज ना है ना लिखो जल्दे फट से लिखो इन टूबेज मैं हिंदी में लिखवाऊं क्या नंबर ए क्या भाई नंबर ए बाई साइड नंबर ए बाई साइड और नंबर दो है बाई एंगल लिखो फटा फट लिखो बाई साइड एंड बाई अंगल यानि हिंदी में भी लिख लो टेंसन मतलो मैं हिंदी बोल रहा हूँ तिरभूज को दो परकार से वर्गी कृत किया जा सकता है तिरभूज को दो परकार से वर्गी कृत किया जा सकता है नमबर A, भूजा द्वारा, और नमबर B, कौन द्वारा, यह हो गया ठीक है, मैं बोल तो रहा हूं न, सुनाई तो आपको पढ़ रहा है, तिर भूज को दो परकार से वर्गी कृत किया जा सकता है, नमबर A, भूजा द्वारा, नमबर B, कौन द्वारा, इतना हो गया बच् उके है अगला डालो अभ टैपाफ ट्रिंग़्ल बाई साइड हुए इसको में मिटाया दे रहा हूं ठीक है रामफूल जी तुमको मैं नहीं बता पाऊंग बैट आखाव तुंको मैं नहीं बता टाइप आफ ट्राइंगल बाई साइड हिंदी वाले लिखें भूजा के आधार पर तिरभूज के परकार हिंदी वाले लिखो भूजा के आधार पर तिरभूज के परकार टाइप आफ बैट टाइप होगा यार टाइप सोगा ना ट्राइंगल बाई साइड हिंदी वाले लिखे भुजा के आधार पर तिरभुज के परकार तो बाई साइड में थी टाइब के होते हैं नमबर एक जो होता है क्या होता है equilateral triangle equal लिखो पहले e q u i l ठीक है equal लिखोगे equal लिखने के बाद क्या लिखोगे equilateral triangle ओके यह ट्राइगल हिंदी में बताऊंगा टैंसन मत लेना ओके triangle ओके ठीक है आप क्या करोगे यह हो गया आपका यहेंगूंद होती है हिंदी में लिखो संभा हून है किוש biết क्या दिर्भूज़ क्या लिखोगे बक्च्चा हिंदी में संभा हुसम और इसका मतलब समझ भाई दुर्गे सोनी आ रहा समझ में जी बिल्कुल रोहिला खान जी आपको बिल्कुल मैथ आएगा बिल्कुल आएगा बिल्कुल देखो अब समझो आप लोग क्या-क्या होना है देखो यहां पर साइड में कि नाम से असपलेस्ट सम प्लस बाहू बाहू का मतलब बहू नहीं भूजा होता है यहां बाहू का मतलब जैसे यह मैं खीच रहा हूं यहां द्यान दो यह एक आईसा ट्राइंगल जिसका आल फाइड इक्वल हो समझ गे ना बच्चा ये आल फाइड इक्वल हो वो सम बाहु तिरबूज का लाता है या फिर इक्वाल्टरल ट्राइंगल का लाता है मिथे सोन कर आरा समझ में दुर्गे सोनी संजय धरमराज सिवानी आदो सबको समझ में आ रहा है बच्चा आ रहा न भाईया साम को साथ बजे से डेली ये लाइब होता है हर दिन होता है किसी दिन बाकी नहीं कि न हो ठीक है तो इसलिए क्या करोगे इमानदारी से हर रोज पढ़ोगे हाँ चले आगे यह हो गया समझ गया इक्वैल्टरल ट्रेंगल हो गया न आप इसे लिख लो मैं सामने से हड जाता हूं आप लोग लिखो परिभासा जिनको लिखना लिख लो एक ऐसा तिर्भूज जिसकी तीनों भूजाएं बराबर होती है एक ऐसा तिर्भूज जिसकी तीनों भूजाएं बराबर होती है वो संभाहु तिर्भूज कहलाता है क्या कहलाता है संभाहु तिर्भूज कहलाता है इसको आप लोग लिख लिए चलो बच्चाओ माई कोशिज करता हूं कुछ लोगों को शेयर करने का इसलिए मुझे कभी कभी kभी लेट हो जाता है कि अगला लिखो आईशोचसेट्र ट्रैंगल झाय से लेश ट्रैंगर जिसे सम्मधुढ़ू तिर्भूच कहते हैं कि क्या कहते हैं बच्चा सम्दुई बाहु तिरबुज कहते हैं ठीक है रामफूर जी कलाश 10 का बच्चा सुबह 8 बजे दो पार 2 बजे दोनों में से एक टाइम देखो ठीक है सुबह 8 बजे दो पार 2 बजे मैं दो टाइम आप लोगों को सजेस्ट कर रहा हूं क्योंकि इन दोनों में से जो है एक टाइम आपको मिलेगा पहले चल रहा था सुबह 8 बजे फिर ये टाइम बदल रहा है तो बदल रहा है तो आपको दिक्कत ना हो इस वजह से में बता दे नहीं कि अगला लिखो लिखो फटा फट अ आई सोछ ट्रा सूरा बियाला लिखो आई सोछ सेलेश ट्राइंगल ओके जल्दी फट से लिखो वाई क्या होगा स्कालेंग प्राइंगल कि हिंदी में बहुत अच्छे से हम आपको बताएंगे आई सोसलेश ट्रेंगल जिसे बोलते हैं समदुई बाहू समदुई बाहू तिरभूज क्या है यह समदुई बाहू तिरभूज ठीक है आप लोग फटा-फट इस्पेलिंग देखो करेक्ट है न क्योंकि मैं हिंदी में बढ़ाता हूं इंग्लिस में नहीं है हिंदी में भी बोल रहा हूं भाई माफिया किंग बच्चा इसे बोलते हैं समदुई बाहू तिरभूज आप लोग हिंदी लिखो जो हिंदी वाले हैं क्योंकि इसमें इंग्लिस वाले बच्चे भी होते हैं तो समदुई बाहू तिरभूज क्या होता है देखो सम्दुई बाहु तिर्भूज वो होता बच्चा ये एक ऐसा तिर्भूज जिसकी दो भूजाएं आपस में बराबर होती है ये ठीक है एक ऐसा तिर्भूज जिसकी दो भूजाएं आपस में बराबर होती है वो सम्दुई बाहु तिर्भूज कालाता है ये कलास हर रोज साम को साथ बजे होती याद रखना बच्चा जो भी नए साथी जुड़े हैं सभी याद रखेंगे कि साम को होती हर रोज साथ बजे से और आप लोग इस कलास को खूब सेयर किया करो खूब दबा के सेयर किया करो ठीक है अगला क्या होगा भाई चलो बताओ आसीज कुमार पाल अगला बताओ क्या होगा अगला बताओ जल्दी करो चलो रेडी फटा फट देर मत करो एक भी सिकेंड इसके लेंड ट्राइंगल अगला क्या है इसके लेंड ट्राइंगल इसको इंगलिस में क्या बोलते हैं इसके लेंड ट्राइंगल ना इसको हिंदी में का बोलेंगे हिंदी में बोलेंगे बिसम बाहु तिरभूज भाईया हिंदी वाले लिख लो नराज मतो हिंदी में लिखेंगे बिसम बाहु तिरभूज क्या लिखेंगे बिसम बाहु तिर्भूज नाम से असफ़स्ट है बिसम बाहु बिसम बाहु तिर्भूज बहुत आसान है बच्चा ये बेरी सिंपल सा है एक ऐसे प्रकार का तिर्भूज जिसकी कोई भी भुजा आपस में समान ना हो वो बिसम बाहु तिर्भूज कहलाता ह क्या कालाता है विसम बाहुत इर्भूज कालाता है आकास कुमार आप नए हो ठीक है बच्चा कोई बात नहीं बावु बहुत अच्छी बात है चलो यह देखो इदर साइड में इसको ऐसे मिला लो इसमें अगर यह साथ है तो यह छे होगा यह पांच होगा या तीन होगा कुछ भी होगा तीनों बुझाएं अलग अलग होंगी ठीक है राहिला खान आप से ही बात की थी आज हमने राहिला जी मुझे नहीं पता हो सकता है मैं सर ने भी किया होगा या अभी से कई लोग होते ह हो सकता मैंने किया हो तो मुझे नहीं याद है ठीक है है कि समझ गए स्केलें ट्रेंगल क्या होता है विसंभाहु तिरभूज एक ऐसा तिरभुज जिसकी तीनों भूजाएं आसमान लंबाई की हो मतलब कोई दो हो तो कोई पांच हो कोई तीनों कुछ भी हो अलग अलग हो कि रामफूल गोण आज कच्छादस की कलाफ नहीं चली है आज कच्छ 10 की मरत न सुभार कली ने साम को आज कच्छ 10 वालों कि साम को पढ़ोगे तब हम पढ़ाएंगे क्योंकि मैंने देखा जब कम्यूटी टैब में तो कुछ लोग सुबा बोल रहे हैं कुछ लोग साम को बोल रहे हमने का ठीक है तुम लोग बुजा लो पहले तब मैं पढ़ाऊंगा अब लिखो अगला नेक्स्ट थ्री टाइप नेक्स्ट थ्री टाइप देखो अंजली साहु आरा समझ में यह मुझ में क्या हुआ टोपा लगाये हो ऐसे करें देखो अब इसमें तीन कौन कौन होता है चल बताओ क्या होता तीन इसमें शीवं पंचाल देख रहा हूं मैं आपको सोनु कुमार आकास कुमार आकास कुमार बच्चा पढ़ा दिया गया बहुपद प्ले लिस्ट में जाके देख लो बाबू ठीक है बहुपद पढ़ा दिया गया जाके देख लो चलो इसमें वह स्ट होता है नियून कोड नियून कोड तिरभूज इसको मैं हिंदी में लिख रहा हूं इंगलीस में भी लिखूंगा इंगलीस में बच्चा इसे क्या बोलते हैं एक्यूट एक्यूट एंगल्ड ट्रैंगल आई से कुछ बोलते हैं बड़ा अटपटी एंग्रेजी होती है एंगल्ड ट्राइंगल हूं लिखो एंगळ्ड ट्राइंगल नियून कौन तिर्फूज मतलब एक्यूट अंगल ट्राइंगल यह क्या होता भाई यह कौन सी मुसीबत का नाम है ध्याद दो आप लोग सुनील चत्तुर चंद्रबंसी जी प्यार से देखो अंजली साहु आप भी ध्यान से देखो बिल्ला उल्ला मत वेजो निक काट लेगा चलो आप पढ़ने की कोशिस करो इसमें ध्यान दो देखो निवन कौण तिर्भूज क्या होता है मतलब एक ऐसा तिर्भूज जिसका परते कौण नब यन से कम होता है मतलब 90 से बलो होता है वह क्या होता है निवन कौण होता मतलब यह 90 से क्या होना चाहिए devi लेस होना चाहिए बस यह ऐसे कह सकते कि नियून कोण वसे भी 90 से कम ही होता है कि समझ गए ना अननत जी समझ में आ रहा कुछ कुछ थोड़ा बहुत दिमाग में बस रहा है रामपूल गोण अनुपम यादो देखो सभी बच्चों से हमारी एक निबेदना है यह कि आप अपने साथियों को लाइब में लेके आओ जो 25 लोग देख रहे हो ना अगर यह 50 लोग 100 लोग देखेंगे तो हम पूरा कोर्स यूटूब पे फिरी में पढ़ाएंगे और बड़ी बड़ी कलाश चलेगी एक एक घंटे की रिवाईज भी करवा देंगे मैत में पूरे पुडांग पाओगे 70 में 70 वाई 30 का प्रेट करो फिर सब कुछ पढ़वाऊगी एक तरफ से ठीक है विसा मेरे बच्चा अंध पढ़ा ने जा रहा है का फिरी सो पढ़ा जा रहा ना किया और कूछ हो रहा है में समकॉण तिर्भूज समकॉण तिर्भूज क्या है देखो अभी exercise साइज नहीं करवा रहें अभी exercise हम लोग करेंगे यह introduction चल रहा है सथवा चेप्टर का introduction जब हो जाएगा तो 7.1 पढ़ेंगे हम लोग अभी इंट्रोड–शन चल रहा है यह चैप्टर साथ के बारे में अध्यन कर लो पहले उसके बाद फिर चलेगा आपका सेबन पॉइंट वन एक्सरसाइज सेबन पॉइंट वन अभी नहीं चल रहा है कि भी नंबर लिखो बच्चा कि समकोण तिर्भूज क्या लिखोगे बेटा समकोण तिर्भूज इसे का का बोलते हैं इंगलीज में इंगलीज में कोई बताएगा नहीं बताओगे साब लोग हिंदिये वाले हों का हाँ माफिय किंग हमरे नंबर है उपर लेकिन आपका नाम माफिया इसलिए मुझे डर लग रहा है आपसे देखो लिखो राइट एंगल्ड ट्रैंगल चिया लए यह यह राइट एंगल्ड ट्रैंगल क्या होता है है एक ऐसा तिर भूज़ है एक ऐसा तिरहूज जिसका कोई कोड़ कोड़ नज अन्स नब 11 का जाता है थिक समानज रहों कर नह Paybot कोड़ भी この न बैंझ का शरौब्स बिल्कुल कर नमर्या जी बेरिगूड हुआ है सभी का क्या हुआ है हां तो कोई डाउट है तो बताओ अनंत पांडे अभी यहां पर आओ तो तुमको भी दिखा दे हां मेरे पास आजाओ तुम थोड़ा सा क्योंकि मैं यहां पर चापके खड़ा रहा हूं तो लिखोगे कैसे साइड नहीं होंगे तो तो अपना दिमाग थोड़ा अपने पास में रखके रहो ठीक है हरिबन स्यादो जी ठीक है देखेंगे हम लोग ट्राई करेंगे कोशिस करते हैं साम को करने का वैसे कि अगर साम को करएंगे बच्चां तो फिर साथ बजे के पहले ही करेंगे क्यो कि सूबह के टाइम साम के टाइम खाली नहीं यह सारा सीस्टम वुक है सब सुबा खुब जल्दी पढ़ लो ना फिर या तो कच्छा दस वालों का कोशिश करते हैं सुबा 7 बज़े ए 6 बज़े अरे उठ जाया करो जल्दी सो के चलो अगला लिखो सी टाइब में क्या कहता है कौन कौन सा हो गया कौन की अधार पर क्या क्या हूँ न्यून कौन हो गया सम कौन हो गया अगला है अधिक कौन क्या बच्चा अधिक कौन लिखो जल्दी से इसको क्या बोलते इंगलीज में भाई obtuse angle triangle है न चलो क्या बोलता है इसे obtuse angle triangle न एंगल triangle चलो लिखो जल दिसे फटा फट हीडिंग डालो obtuse angle triangle यह क्या होता है ग्रेटर दन्उबे ग्रेटर दन्उबे बिलकुल देखो को के एक साथ इर अधिक का ला आता है qa राहिला खांजी अब क्या मैं आपको कोई अलग से समझाऊ आप वीडियो को दुबारा देखिए आप जीरो लेबल से शुरू करिए यहां पले नहीं पड़ेगा यह हाई लेबल की मैयत है हाई स्कूल की मैयत है एक परकार से अगर आपका मैयत भीख है तो आप पीछे से पड़िए स्टार्टिंग से मुनीराम भदसर जी आ रहा ना कुछ समझ में अधिक कोंड तिर्भुज क्या होता है एक ऐसा तिर्भुज जिसका कोई एक कोंड 90 अंसे अधिक होता है वो अधिक कोंड तिर्भुज कहलाता है तो य अगला पढ़ोगे सरवांगसम और समरूप तिर्भुज क्या पढ़ोगे बच्चा सरवांगसम और समरूप तिर्भुज पढ़ोगे तो मैं इसको तो इसे फिलहाल कल पढ़ाऊंगा लेकिन आज मैं थोड़ा सा बता दे रहा हूं इसमें अभी बच्चे चुकी 25-30 बाई 25 लोग हो 2-3-3 लोग को और लेके आओ 100 बच्चे हो जाएं हम पूरे गंटे पढ़ाएंगे लेकिन अभी जब तक आप लोग कोई संख्या 100 से कम है तब तक हम एक गंटे नहीं पढ़ाएंगे कभी तो क्या करेंगे हम कल हम लोग पढ़ेंगे सरवांगसम तिर्भु यह है जो मैने लिया है लेंगा है अ आप लोग को देख रहे यह सरवंगसम तिर्भु जेए इक करिया करिया एक घोर गोर है है एक काला है एक सफेद हैं मदलत दो ऐसे तिर्च जिनको एक दूसरे पए रखें तो पूरा ठंक लेह उनको जैसे देखो सफेद वाला देखो इस पर रख रहा हूं इधर से अब तुम ध्यान से देखना उधर से सफेद वाला बिल्कूल नहीं दिखेगा मैं इसको ठाक इस पर रखूंगा तो यह देखो दिखेगा तो बता देना दिख रहा है क्या सफेद वाला दिख रहा है क्या सफेद वाला ट्राइंगल आपको दिख रहा है क्या बोलो दिख रहा है क्या नहीं दिख रहा ना बच्चा लेकिन ये था ये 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 है ना तो ऐसा तिर्भुज होना चाहिए कि एक दूसरे के उपर मतलब उनको रख देना चड़ा देना तो वो छुप जाएं दिखें ही ना जैसे देखो इधर से मैंने बलेक वाला आपको लॉखेंगा ये को भी दीखेंगे को गड़ बड़ा जा रही सवजा देख पार है थोड़ा बहुत दिख रहा दो आइसे तिर्भुज जिसके सभी अंग समान हो कि मतलब उनका आकार भी समान कर फोफ । आए उनका सेप भी समान हो और उनका क्या समान ओं कि अंतर होता है सेप और साइज दोनों इक्वल होना चाहिए जैसे देखो इधर साइड में बच्चा देखो सेप और साइज समझ़व लो जैसे यह तिरभूज है यह तिरभूज है ना अ मैंने एक तिरभूज ऐसे और बना दिया येलो ऐसे मैंने इसको और सुला दिया येलो ये भी एक तिरभूज है इन दोनों का सेफ समान है सेफ सेफ मतलब जानगे ना भाया इसमें भी एक लाइन सीधी है एक तिरची है एक लंबी है उसमें भी वही है लेकिन इनकी साइज नहीं समान है साइज समान नहीं है अगर इसमें ये साथ सेंटीमीटर है इसमें ये पांच सेंटीमीटर है तो इसमें ये नौ सेंटीमीटर है और इसमें ये विचारा चार सेंटीमीटर है तो ये छोटका हुआ छे सेंटीमीटर है सेप और साइज समझ में आया समझ में यह दोनों सेम सेप के हैं लेकिन साइज सेप नहीं है और साइज जो है वो सेम नहीं है और सेम साइज और सेम सेप वाला मैं हाथ में लेके घूम रहा हूं यह इसलिए मैंने आज इसको बनाया था अधा गंटा देख रहा है इसको मैंने क करो झाट बोर्ड वीजिसर आप लोगों को दिखाऊं ठीकी इब हाँ रामफूल जी आराना समझ में बच्चा तो चल पीतना पूछा जाए तिरभुज कितने परकार के होते हैं तो तीर जबुछे परकार के होते हैं लेकिन只有 फितना पूछा जाए कि तिर्भूज कितने परकार के होते हैं तो आप 6 बताओगे याद रखना ठीक है तो आज हम पढ़ेंगे सरबांग सम्ता क्या पढ़ेंगे सरबांग सम्ता तो चलो अब हम बात करते हैं आखिर ये तिर्भूज की ये सरबांग सम्ता कौन सा जानवर का नाम है चलो फटाफट छे होते हैं according 3 भाई क्या बोल रही है छे होते हैं भेजा के according 3 यह बेजा नहीं होता साहू जी यह भूजा होता है ठीक है चलिए अब हम क्या करेंगे कांगुरियंस के बारे में पढ़ेंगे क्या पढ़ेंगे कांगुरियंस इसे इंग्लिज में क्या बोलते हैं कांगुरियंस इस्पेलिंग सही है ना इस्पेलिंग यह होती है देखो यह होता क्या है कांगुरियंस क्या होता है इसके वैसे तो कई परकार होते हैं कई परकार म होती है कोई भी तिर्भूज काय से होगा सर्भ अंगसम आप कैसे जानोगे को मतलब समझो कि सर्भ अंग सम अगर हम इसको थोड़ा सा अलग-अलग लिखें इसका मतलब है तो से ऐसे अगर हमारे हाथ के अंगुली है तो मुझे यह बताओ क्या यह अंगुली सब बराबर है यह अंगुली सब बराबर है नहीं बराबर है ना इसका मतलब हमारी अंगुली आपस में बराबर नहीं है बराबर नहीं है लेकिन अगर मैं कहूं क्या यह दोनों मारकर बराबर आपको मतलब बराबर लंबाई बराबर मोटाई का दिख रहा है तो आप कहोगे हां इसका काला वाला भाग भी उतना बड़ा है और नीचे वाइट वाला पार्ट भी उतना ही बड़ा है अगर ध्यान दो बच्चा तो यह मारकर एक्वल है बराबर है ना मारकर यह इसका टोपा टोपा लेलो भाई इसकी टोपी भी बराबर यह जोटीए बड़ी तुन ही न dissoci अएकदम बराबर और और अगर यह ले ली तो यह भी बराबर यहीं Better टूब के भी बराबर है यह इनी दोनों मारकर सुपार सबसे हैं क्या है दोनों मारकर सर्वांग्संत्य सोबैं ठीक है आप चलो देहान दो अब इधर साइड आप लोग देहान दो दोनों मारकर एक समान है यानि यह सरवांगसम है तिरभूज में कैसे होता है तिरभूज में ऐसे होता है जैसे मैंने एक तिरभूज बनाया यह देखो एक तिरभूज मैंने बनाया यह ठीक है अब ध्यान देना हां मतलब सेप अंड साइज दोनों इक्वल होना चाहिए कल मैंने थोड़ा सा बताया था लेकिन आज ज्यादा डिस्क्राइब करूँगा तो बच्चा जैसे देखो यह ABC है और इस तिरभूज में अंतर होता है जैसे थोडा सा समझो इधर साइड में यह सेप और साइज क्या होता है चुकि हमें तो आपको सब कुछ चिखाना है वसे तो को आदा है लेकिन भी मैं वताँ मोनिका जैन्ची देख पा रहा हूं आपका अपका कमेंट अब हो LOOK तो चलिए जैसे मैंने यह बनाया और मेन यह बनाया इन दोनों का सियव मतलब अकृति समान है दूरी सोनी बताऊ इनका सेफ समान है या जलओ सेप इक्वल है यह नहीं है हस्तुर ? बुख घुन दोनों का सेप समान नहीं है थीक है आप समझो इदर साइज में समझो लेकिन इनकी साइज समान है अब है जब सेप ही नहीं समान है तो हम साइज कैसे समान कर पाएंगे हाँ प्हहले सेफ चमान होना चाहिए तभी आप साइज की दिए यह यह तो गोलाई नुमा में है और यह ऐसे है इनकी साइज तो आप कोई कुए कंपेर नहीं है यह अंब है और इदर साइड क relied में देखो इनको आगर्ति है इनका सेप एक्वल है सेप जैसे है ना इनका आकार एक जैसे तो कि बताओ आकर्ति कैसे है ईक जैसे ये हैं वैसे ये भी फ़ित अब बात करते है साइच कि देखो मत समझों इंगलीज में समझों जाने दो हिंदी बड़ा confusion वाला होता है सेप का मतलब होता इसकी बनावट अब साइजी में अगर हम चलें तो अब साइजी इसमें समय का क्यों कि इनकी साइज भी समान है और स्वेप भी एक समान यह सरबंसम का मतलब यह बच्चा कि अगर इन दोनों को एक दूसरे के ऊपर चड़ा दिया जाए तो यह एक दूसरे को ढख लेंगे पूरा ढख लेंगे दिखेंगे नहीं जैसे देखो मेरे हाथ में क्या है कि कुछ दिख रहा है कि मेरे हाथ में कुछ है कुछ दिख रहा है यह टेड़ा मेड़ा हो रहा है कि क्या है मेरे हाथ में क्या है तिर भूज है ना दो ट्रेंगल आकार के पेपर हैं है ना अब देखो यह दोनों अगर सरबांगसम होंगे पहले इनका मतलब समझो अगर यह दोन याशने पीछे वाला नहीं दिखिएगाहर जैसे मैं आपकी b rok nova करता हूं और white वाला मैं झाकने की कोशिद करता हूँ देखे स्थ स्थ लगज़ा करता है ये डिखे आभी वाइटLoila na नहीं दिख रहा है ना लेकिन मैंने उसको मोडा नहीं है मैंने मोडा नहीं मैंने क्या किया देखो इधर यह मैंने ऐसे पकड़ा है तो अब इधर से बलेक दिख रहा है इधर से बलेक दिख रहा है बलेक नहीं दिख रहा है मतलब पीछे का बलेक वाला नहीं दिख रहा है औ अभी एक दूसरे को पूरा पूरा ढख ले रहे, मतलब की दिख नहीं रहे, हलका भी दूसरा वाला नहीं दिख रहा है, बोलो समझ में आया, समझ में आया, भई बहुत बड़ी चीज है, समझ जाओ तो, देखो एक बात और समझ लो, एक बात और समझ लो, अब तुम लोग क है, चलो मैंने रखा इसे, पेपर दिख रहा है, पेपर नहीं दिख रहा है, लेकिन मैंने इधर से दिखाया, कागज दिख रहा है, यह सब कुछ दिख रहा है, कागज भी दिख रहा है, किताब भी दिख रही, मतलब की इन दोनों में कोई कंपेर नहीं हो सकता है, यह न सर बात समझ में आई ना सूरज कुमार जी आपका कमेंट आ रहा है प्रिंस पटेल अभी सेक मोनिका नौसाद राजा सब का आ रहा है चलो अब हम लोग आगे बढ़ते हैं जितने भी छात्र नए जुड़े हैं जल्दी से चैनल को तुरंट सब्सक्राइब कर लें बहुत करूंगा उसके बाद आगे बढ़ूंगा इसके परकार बताऊंगा देखो सरवांगसम कैसे होता है जब दो तिर्भूज एक दूसरे के ऊपर ऐसे रखने पर पूरी तरह धंक लें उसका कोई भी पार्ट दूसरे का ना दिखाई दे तो वह सरवांगसम कहलाते हैं जैसे देखो मैंने ब्लैक वाले में यह देखो इसको रखा ऐसे यह ऐसे रखा अब यह देखो दोनों को मैं बराबर कर रहा हूं तो यह एक दूसरे को ढख ले रहे हैं एक दूसरे को क्या कर रहे हैं यह ढख ले रहे हैं अब बताओ आप मुझे यह बताओ बराबर करने दो या ब्लेक तिरभुच आपको दिखरा पीछे इच वाला नहीं थिख रहा ना लेकिन दिख रहे है तो ने přिच रूझ समें नहीं unhappy when ago i keep not right was न गज़िए दिख रहे हैं marketing व्याइब है और बाबरनी दोनों कर्बांग सम्हें थोनों क्या है जैसे इनका हाकार भी बराबर है आकरिती भी बराबर है लेकिन अगर मैं कोई एक तिर्भूज बड़ा फल याँ वह भी एक सिकंड रुको मैं आपको एक बड़ा तिर्भूज भी लाके एकदम किलियर करतूं कि कभी जिंदगी में मत भूलो कोई कलाश छोड़के मत जाये न ठीक है मैं एक और तिर्भूज ला रहा हूं जाना मत बच्चा जाना मत यह लो में जादा कापी नहीं फाड़ूंगा आचुकी पेपर फाड़ना पड़ता यह तिर्भूज है अब ध्यान दो यह तिर्भूज है और यह बलेक वाला पहले बता दोनों का सेप एक समान है से सेप एक समान है ना दोनों का बोलो यहां फे देख लो एक समान सेफ है है ना भाई दोनों तिर्भूज की आकार के हैं यह भी तिर्भूज है यह भी तिर्भूज है लेकिन अगर इसको हम एक दूसरे को पर रखें ऐसे अब मुझे यह बताओ क्या आपको बलेक वाला तिर्भूज दिख रहा है कि आपको बलेक वाला तिर्भूज दिख रहा है कि नहीं बच्चा दिख रहा है बाई उधर्म घिंटा दिख रहा है ना प्रिंस पटेल दिख रहा है ना बलेक वाला दिख रहा है ना और इधर अ तो क्या आपको वाइट वाला दिख रहा है नहीं दिख रहा है नहीं दिख रहा है नहीं दिख रहा है इधर से देखो दिख रहा है न यानि अगर मानलो मैं इसको उपर कर दिया यह आपको वाइट दिख रहा है नहीं दिख रहा है कहने का यह मतलब है कि यह दोनों है तो ति इसन नहीं है इनकी देखो भुजाएं एक जैसे हैं तिर्भुजा आकार की है मतलब जैसे मैं इधर साइड में बोल दूँ इनका दोने जैंपल मैं बोर्ड पर बना रहा हूं देखो बच्चा इधर साइड में आप लोग बड़ा प्यार से देखो इधर साइड में दोनों तिर्भुज तो हैं दोनों तीन भुजा वाले हैं बंद अकरती हैं दोनों तिर्भुज हैं लेकिन यह क्या है बच्चा है और यह क्या है दादा जी है तो बैया दादा जी और बच्चा दोनों बराबर तो नहीं रहेगा ना बड़ा चोटा तो रहेंगे ना आपक थिक हुक primary ये सरवांग सम्ने नहीं इनका आकार समान है कि आकार समान है नहीं आकृति समान है फिक अ अकृति समान है लेकिन आकार समान है जाव सेप्ल का अिक्वल हाई सेप मतलब तिर्भुजा कर रहें जोनों ठीक है या प्रिंस पडेल आपका इंटरनेट नहीं चल रहा बाबू अपना इंटरनेट से चेंज मतलब सही करो या फिर आप शेटिंग में जा के वाल्टी बदल लो वीडियो का बुझे सेटिंग में जाके क्वाल्टी चेंज कर लो हमारी तरब से फूल एच्टी दिख रहा है आपका इंटरनेट धीमा है इस वज़ा से आपको थोड़ा समस्या हो रही है इंटरनेट आपका तेज नहीं है हाँ चलो आप चलें आगे बढ़ें हम लोग समझ में आ गया ना तो अब हम देखेंगे कि ये सरवांगसम तिरभुच कितने परकार के होते हैं भाई ये तो दो तिरभुच के लिए हो गया अगर हम दो से अधिक तिरभुच की सरवांगसमता की बात करें तो कितनी कंडिशन होती है जैसे आपने सूना होगा भूजा कोन्र बूजा सार्बांग सम्ता है अ consistent सनेखो अब ठीरबूज के प्रकार की बात नहीं हो रही यहां पर आरती मार्या जी मैं आपका कमेंट देख पार हूँ चलो इधर साइड में देखो क्या है इधर साइड में आप द्यान से देखो क्या है अब हम बात करेंगे कि कांगुरियंस जो होते हैं उनके कितने रूल होते हैं वो कितने कितनी इस्थिती में कांगुरियंस हो सकते हैं मतलब जैसे अगर कोई दो तिर्भूज उनकी भूजा भूजा बराबर है दोनों तिर्भूज में दो भूजाय बराबर है एक कोण बराबर है तब तिर्भूज सर्वांग सम होते हैं हैं अगर किसी दो तिरुँज के तीनो भुजा इबराबर हैं तो सर्भांगसम होते हैं अगर एक कौड वर्र बराबर सर्भांग ku होते हैं इस तरह फे धेर फारे रूल होते हैं चलो मैं आपको यह सारे रूल बता दे रहा हूं ठीक है आपका कहते है पहले कान नटोवे तो वही आगादा मतलब कहावत आपके उपर है थोड़ा सा लागू हो रही यू केंडू इट आपका kinda camera check करिए पहले कि आपका internet सही नहीं है ठीक है camera हमारा ठीक है आपका भी ठीक है आपका internet ठीक नहीं है अपना internet आप चेंज करलो थोड़ा सा मतलब हो वीडियो की quality सही कर लो बस अच्छा देख सेगा चलिए हाँ तो अब हम क्या बात करते हैं अब लिखो आप लोग कर्टीरिया फार का एंगुरेंस आप ट्रेंगल तिर्भुच के सर्वांगसम होने की सरतें हेडिंग डालो हिंदी में आप लोग तिर्भुच के सर्वांगसम होने की सरतें मैं इसको इंगलीज में लिखते रहा हूं लिखो भीया इभिको दिया कोनों कायर है हुद नलायक टाइप के हैं आप हमारे कुछ लोग है उनको मैं क्या कहूं लिखो कर्टीरिया फार काइंगुरेंस आफ ट्राइंगल हाँ भीया चलो लिखो पहले हिंदी में लिखो तिरबुच के सरवांगसम होने की सरतें ठीक है आफ ट्राइंगल देखो मैं अकसर हिंदी में ही पढ़ाता हूं लेकिन मैं इंग्लिस में इसलिए लिख देता हूं जिससे की बच्चों को समझ में आए ठीक है आरती मौरा जी आप पढ़ाई करिये ठीक है यू काइं डू इट सब कुछ ठीक है बजिया देखो डियाफलार में जल्दी ही ले आऊंगा डियाफलार कैमरा आने माला है आपकी यह भी सिकायद दूर हो जाएगी लेकिन बस हमें कुछ दिन और दीजिए आपसे निबेदन इसका मतलब क्या है कोई बताएगा कमेंट करके रेड़ी जल्दी बताओ अरती मौर्या जी बहुत बहुत धन्यवाद आपको और अगर आपके मन में कोई और भी सवाल है तो अब बताएगे देखो इसका उत्तर किरन मौर्या का आगया सचीन कुमार बच्चा कच्छा साथ का नहीं होता है अब प्लेलिस्ट में जाके पढ़ लो बाबू ठीक है अ आपकी काइंगुरेंस होने की पांच कंडिशन है कितनी कंडिशन है फाइव कंडिशन है कि जब दो ट्राइंगल काइंगुरेंस होंगे जब दो तीरभूज क्या होंगे सरवंगसम होंगे तो उनकी पांच कंडिशन है कितनी है पांच कंडिशन है जैसे हम सबसे पहले बा जिसे बोलते हैं हिंदी वाले लिख लो भूजा कोण भूजा फटाफट इसे लिखो काँपी में तभी मज़ा आएगा नहीं मज़ा नहीं आएगा उपर हिंदी में लिख लो तिर भूज के सरवांगसम होने की सरतें तिर भूज की सरवांगसम होने की सरतें चलो ठीक है बहुत धन्यवाद करेक्ट बिलकुल ये है साइड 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 को अस समझो कि साइड एंगल साइड का मतलब है कि जब किन दो तिर्भुज गी डो भुजाएं और एक कोड एक दूसरे के बराबर होंगे तो वो सर्भांग सम होंगे साइड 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 का मतलब है कि दो दिये गए तिरभुज में या दो से अधिक तिरभुज में सभी बुजाएं बराबर होंगी आपस में सबी बुजाएं बराबर होंगी तो क्या होंगी सरभांग समोंगी असे का मतलब हुआ बच्चा इसका लिख लो इसका मतलब है बुजा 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 देखो ऐसा क्यों पता है क्योंकि साइड की इंगलिस बुजा होती है साइड की इंगलिस बुजा होती क्योंकि वो लोग संख्या में जूडते ही नहीं यार कच्छा दस वाले पांच और जूडते हैं तो वह हमारे जो प्यारे इना प्यार बच्चे जोड़ते हैं एक भी टायम पें आप लोग साहिस नहीं जुड़ते हो तो मैं अभी सुमाइब पढ़ाऊँगा दोपार में नहीं पढ़ाऊओंगा अभी मैं सुमाइब पढ़ाऊंगा कि एंगल साइड एंगल कोड़ बुजा कोड़ इसका मतलब है एंगल एंगल साइड भाई लिखो सभी लोग लिखो मैं लिख रहा हूं तो क्या मैं बेवकूप थोड़ी हूं तुम लोग लिखो इसको कोड़ कोड़ बुजा इसका मतलब है कि जो तिरभुज सरवांकसम होंगे ठीक है कि छोटू लिख रहे हो रामफूल गौण दुर्गेस सोनी किरन महुर्या सिवानी आदो आरती आरती जी फोर समेश्टर का मैध पढ़ा दीजिए फिर से आरती जी आप प्लेलिस्ट में कलास है जाके पढ़ लीजिए न काहे को परसान किये प्लेलिस्ट में व right angle hypotenious side so right angle right angle right angle right right angle hypotenious hypotenious मतलब क्या होता पता है यार यह बड़ा गडवडAT इंगलीस है मुझे इंगलीजिस कम आती सोजेस मुझे डिक्कत भी होती हां नेडिमिन hypotenious मतलब करड होता है हाइपोटिनियस साइड इसका मतलब हुआ कि समकोण कर्ण और भुजा क्या हुआ समकोण कर्ण और भुजा ठीक है ओके किरन मौर्या ने एक डिस्क्रेप्शन भी बता दिया है बहुत अच्छी बात है चलो समकोण कर्ण भुजा अब हम एक एक को explain करेंगे अभी तक तो मैंने देखा कि कितनी कंडिशन में दो तिर्भुज या दो से अदिक तिर्भुज सर्बांग सम हो सकते हैं तो वह कंडिशन पांच है एस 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 ए एस और एच एस यह फाइब कंडिशन है जब कोई भी दो या दो से अदिक तिर्भुज कांगुरियंस हो सकते हैं दिस इज दा फाइब कंडिशन या फाइब कटीरिया फार कांगुरियंस आफ ट्राइंगल नोट करिए या फिर स्क्रीन साइट ले लिजिए उसके बाद हम आगे चलते हैं ठीक है अरति जी बताईए कहां बुक में का कुश्चन नहीं है आप नंबर पर संपर्क करिए ठीक है नंबर दिया गया कल दिन में समसर से संपर्क करिए आप को बताएंगे कैसे क्या करना है और भी बहुत सारे तरीके आप पढ़ सकते हैं नोट कर लिए मिटा दूँ मैं इसको इसको मैं मिटा दूँ मिटा दूँ ना तो इनको एक एक डिस्क्राइब करना है आप लोग क्या कहरो मैं आज डिस्क्राइब कर दूँ तो बहुत टाइम हो जाएगा यार देखो आज चास बच्चे तो पूरा करो ना यार जो भी आपकी साथ ही लोग हैं आपके साथ पढ़ते हैं चाहे उनके ममी पापा आपके संपर्क में हैं अंकल अंटी लोग या भाई भावी दीदी कोई भी आप उनसे बोल दीजिए कि पीवियर स्टेडी चैनल पे सामको साथ बज़े लाइप चलती है बिल्कुल फ्री और यह भी है कि आपका नाम भी बोला जाता है हाँ आपका नाम भी मोला जाता है आ कि हैं इसे नहीं हैं कि अ कि इतना लिखा मैंने आपको बताया चलिए तो फिर क्या करें हम लोग आज की कलास यहीं पर बंद कर दें आप लोग कल फिर से जुड़ना ठीक है इसी टाइम पर इसी टाइम पर जुड़ना जैसे 50 बच्चे हो जाते वैसे कलास का टाइम हम एक गंटे कर देंगे अभी हम आधे गंटे पढ़ा रहें सिर्फ आधे लो डेली कलास के लिए आप सभी बच्चे टेली ग्राम एप जरूर डाउनलोड करो ठीक है गूगल प्लेई स्टोर से आप टेली ग्राम एप डाउनलोड कर लीजी अगर आपकी मोवाइल में नहीं है डाउनलोड करने के बाद अपना अकाउंट बना लो जैसे वर्टसप बनाते उसी तरह से और उसके बाद वहां पे सर्च करना लिख के टेली ग्राम पे उपर सर्च का आपसण आता है जैसे यूटूब में सर्च करते हो PBR study लिख के सार्च करना PBR study spelling लिख लो note कर लो फिर channel मिल जाएगा वहाँ पर join का अपसान आएगा एक बार touch करोगे तो join कर ले ना उसमें आज तक की सारी class भेजी गई है सब कुछ भेजा गया जो अभी तक पढ़ाया गया है वहाँ आप जाके पढ़ सकते हो ठीक है हाँ यह class Sunday को नहीं होती लाइब बाकी हर दिन होती है इसमें कोई पूछने वाली बात नहीं कि कल आओगे कि नहीं आओगे परसू आओगे कि नहीं आओगे अगर कोई समस्या नहीं हो जाए इंटरनेट और गहरा की तो यह class हर दिन ल और अपने जिले का नाम लिख के WhatsApp कर देंगी तो उनको WhatsApp के ग्रूप में भी जोड़ दिया जाएगा